Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे time and work के प्रश्नों की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो पूरा वीडियो आपको देखना है। चलिए स्टार्ट करेंगे। पहला प्रश्न है, ए एक काम को छह दिनों में तथा बी नौ दिनों में कर सकता है। देखिए जो ए है ना वो छह दिनों में कर सकता है और जो बी है वो नौ दिनों में काम को कर सकता है, लेकिन काम कितना है ये नहीं पता, काम कितना नहीं पता। तो काम पता करने के लिए सबसे आसान तरीका होता है कि आप इनका एलसीएम ले लें। छह और नौ का एलसीएम आ जाएगा अठारह, इसका मतलब काम अठारह है। अब छह से डिवाइड करूंगा मैं अठारह को तो तीन बार में डिवाइड होगा और नौ से डिवाइड करूंगा तो दो बार में होगा। इसका मतलब यह हुआ ए हमारा देखो छह दिन में काम को कर रहा था ना, एक दिन में तीन करेगा तब जाके छह दिन में अठारह काम होगा, होगा कि नहीं होगा। और बी हमारा एक दिन में दो करेगा तब जाके ये नौ दिन में अठारह काम को कर पाएगा। तो दोनों का ये एक दिन का काम है। बोला है दोनों मिलकर के उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे। दोनों जब मिल जाएंगे ना तो ए तीन करेगा, बी दो करेगा, दोनों मिलकर के एक दिन में पांच काम करेंगे। और काम कितना है टोटल अठारह। एक दिन में देखो पांच करेंगे तो अठारह को कितने में करेंगे, पांच तिरिक का पंद्रह, तीन बचा नहीं जाएगा तीस हो जाएगा, पांच छिक्के तीस, तीन दशमलव छह दिन में करेंगे भाई पूरा काम खत्म, दोनों मिलकर के तीन दशमलव छह दिन में, यानी कि सी ऑप्शन हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए एक काम को पंद्रह दिनों में तथा बी बीस दिनों में कर सकता है। देखो ए एक काम को पंद्रह दिनों में और बी बीस दिनों में कर सकता है। तो मैंने आपको टोटल काम पता करने के लिए तरीका बताया, दोनों का आप एलसीएम ले लीजिए। पंद्रह और बीस का एलसीएम आ जाएगा साठ, पंद्रह से कटाओगे चार बार में, बीस से कटाओगे तीन बार में। ए हमारा पंद्रह दिन में काम को खत्म कर रहा था, इसका मतलब वो एक दिन में चार काम करेगा तब जाके पंद्रह दिन में साठ काम को कर पाएगा। बोला क्या है, यदि वे चार दिनों तक एक साथ काम करते हैं तो अब काम का कितना भाग बचा हुआ है। ठीक है, दोनों साथ मिलकर अगर आप काम करेंगे तो एक दिन में सात काम करेंगे। ठीक है, और चार दिन तक सात काम करना है, एक दिन में सात करेंगे तो चार दिन में कितना करेंगे, सात चौके अट्ठाईस काम को वो कर देंगे। टोटल काम हमारे पास साठ है, जिसमें से अट्ठाईस काम दोनों ने मिलकर के कर दिया चार दिन में, तो बचा कितना काम, बत्तीस। कितना काम बचा है भाई, काम बचा है हमारे पास बत्तीस काम बचा है। कितने में से बचा है ये बत्तीस काम, साठ में से ही तो बचा है। कटा लो भाई, चार से कटेगा चार अट्ठे बत्तीस और चार से कट जाएगा ये पंद्रह बार में, तो आठ बटे पंद्रह ये हो जाएगा प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। आठ बटे पंद्रह पहला ऑप्शन। भाई साठ में से बत्तीस काम बचा हुआ है तो ये कटा के छोटा कर लिया है, आठ बटे पंद्रह आपका आंसर आ गया है। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, ए एक जमीन का दो बट्टे पांच भाग छह दिनों में और बी जमीन का एक बट्टे तीन भाग दस दिनों में काट सकता है। ए और बी एक साथ काम करके चार बट्टे पांच भाग जमीन को कितने दिनों में काटेंगे? बहुत अच्छा सवाल। देखो, ए आपका दो बट्टे पांच भाग छह दिन में, ठीक है, और जो बी है आपका वो एक बट्टे तीन भाग दस दिनों में। अब इसको हम क्या करेंगे, हल करेंगे, ठीक है, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो कैसे सॉल्व होगा देखिए, पांच का मल्टीप्लाई हो जाएगा छह से, पांच छक्के तीस, और दो से कटा दोगे तीस को तो ये पंद्रह बार में कटेगा, यानी कि ए का आ गया पंद्रह। तीन का दस से मल्टीप्लाई करोगे तीस, और एक से काटोगे तीस को तो ये तीस बार में कटेगा, यानी कि बी का आ गया तीस। अब दोनों का जब आप एलसीएम ले लोगे ना, पंद्रह और तीस का एलसीएम तो तीस ही आएगा। पंद्रह से कटाओ दो बार में, तीस से कटाओ एक बार में, ठीक है। बोला है दोनों मिलकर के, यही तो बोला है, ए और बी एक साथ काम करके, जब ए और बी एक साथ काम करके चार बट्टे पांच भाग जमीन का कितने दिनों में काटेंगे, ये बोला है, सवाल ये है। जब दोनों मिलके काटेंगे ना तो एक दिन में काटना है भैया उनको तीन, एक दिन में कितना काटना है तीन, ठीक है। टोटल काम तीस है, टोटल काम कितना है तीस। टोटल तीस काम को नहीं करना, टोटल तीस काम को नहीं करना, तीस का चार बट्टे पांच भाग को काटना है, तीस का चार बट्टे पांच भाग को काटना है। तो पांच छिक्के तीस, छह चौके चौबीस, मतलब ये है तीस का जब हमने चार बट्टे पांच भाग निकाला तो निकल के कितना आ गया चौबीस। तीस को नहीं काटना पूरा, हमें चौबीस को काटना है, ठीक है, चौबीस को काटना है। दोनों मिलकर के एक दिन में तीन काट रहे हैं ना, तो चौबीस को काट लेंगे, तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि आठ दिनों में काट लेंगे। सी ऑप्शन हो जाएगा सवाल का बिल्कुल सही जवाब। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए एक काम को अठारह दिनों में खत्म करता है, बी उसी काम को ए द्वारा लिए गए समय के आधे समय में खत्म कर सकता है, ठीक है। देखो, ए एक काम को अठारह दिन में खत्म कर रहा है, जो बी है उसी काम को ए द्वारा लिए गए समय के आधे समय में, ए द्वारा कितना समय लिया गया है अठारह, ए द्वारा अठारह समय लिया गया है, तो बी जो है हमारा ए द्वारा लिए गए समय से आधे समय में खत्म कर सकता है। जो बी है हमारा वो ए ने जो समय लिया है उसके आधे में, तो अठारह का आधा यानी कि नौ दिन में खत्म कर सकता है, खत्म कर सकता है। सात काम करके वे दोनों एक दिनों में कितना भाग काम खत्म करेंगे? अगर दोनों का मैं एलसीएम ले लूं तो मुझे टोटल काम मालूम हो जाएगा अठारह। अठारह से काटेंगे एक बार में, नौ से काटेंगे दो बार में, यानी कि ये एक दिन में एक काम कर रहा है तो ये एक दिन में दो करेगा, और दोनों जब मिल जाएंगे तो कितना करेंगे एक दिन में तीन, ठीक है। बोला क्या है उसने, उसने बोला है सात काम करके वे दोनों एक दिन में कितना भाग काम खत्म करेंगे, तो एक दिन में करेंगे भैया तीन खत्म, कितने में से, इस अठारह में से एक दिन में तीन काम करेंगे, तो तीन एक कम तीन, तीन छिंगे अठारह, यानी कि एक बट्टे छह आपका सही जवाब है, पहला ऑप्शन। क्लियर है ना सभी को? चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, ए और बी किसी काम को बारह दिनों में कर सकते हैं। चलिए, ए और बी दोनों मिलकर के किसी काम को बारह दिन में कर सकते हैं। बी और सी, बी और सी ये दोनों पंद्रह दिनों में कर सकते हैं। सी और ए, सी और ए बीस दिनों में कर सकते हैं। ठीक है, अगर मैं सभी का एलसीएम ले लूंगा तो मुझे टोटल काम मालूम हो जाएगा कितना है। बारह पंद्रह बीस का एलसीएम आ जाएगा साठ, यानी कि टोटल काम साठ है। बारह से कटाऊंगा पांच बार में, पंद्रह से कटाऊंगा चार बार में, बीस से कटाऊंगा तो तीन बार में कट जाएगा। ठीक है, कटा लिया। अब ए बी सी एक साथ काम करें तो वे कितने दिनों में काम खत्म करेंगे। ठीक है, देखो एक साथ जब मिलकर के काम करेंगे ना तो तीनों को जोड़ लो, पांच चार नौ तीन बारह, एक दिन में कितना करेंगे ये बारह। अब इधर भी जोड़िए आप, जब आप इधर जोड़ेंगे ना तो आपको क्या दिखाई देगा, दो ए है, दो बी है, दो सी है, तो दो ए है, देखना दो ए, दो बी और दो सी, यही तो है। तो सब में से क्या होगा, दो आ जाएगा कॉमन बाहर, अंदर बचेगा A plus B plus C, ये बचेगा अंदर। ठीक है ना, और काम कितना, एक दिन में बारह। अब दो से मैं बारह को इसको कटाऊंगा तो छह बार में कटेगा, छह बार में कटेगा। ए बी सी तीनों मिलकर के कितना कर रहे हैं, छह। टोटल काम हमारा साठ है। ए बी सी तीनों मिलकर के छह कर रहे हैं तो साठ को कितने में करेंगे भाई, दस दिन में खत्म कर देंगे। सवाल का आंसर आपका आ गया दस दिन। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। अब देखते हैं अगला सवाल। अगला प्रश्न है, ए एक काम को चार घंटे में कर सकता है। जो ए है ना वो चार घंटे में कर सकता है। बी और सी इसी काम को तीन घंटे में, बी और सी इसी काम को तीन घंटे में तथा ए और सी दो घंटे में, ए और सी दो घंटे में कर सकते हैं। बी अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा? पहले तो काम पता कर लीजिए टोटल कितना है, तीनों का एलसीएम ले लीजिए, टोटल काम मालूम हो जाएगा। तीन चार दो का एलसीएम आ जाएगा आपका बारह। चार से मैं बारह को कटाऊंगा तीन बार में, तीन से कटाऊंगा चार बार में, दो से कटाऊंगा छह बार में। अब देखना बात क्लियर हो गई है, सीधी सीधी बात सीधी सीधी क्लियर है। ए का काम कितना है, तीन है। ए का काम कितना है देखो तीन, और ए और सी दोनों का मिला के छह है, तो इसका मतलब सी का भी कितना होगा, तीन होगा, तभी तो दोनों मिलके छह है। अब ये चीज भी क्लियर हो गई है कि सी का आपका तीन है, तो यहां मैं सी का तीन लिख देता हूं। दोनों का मिला के देखो चार है, तो बी का एक दिन का एक होगा, तभी तो दोनों का मिला के देखो चार होगा। क्लियर है ना। बोला है बी अकेला इस काम को कितने दिनों में करेगा, तो बी कितने दिनों में करेगा भैया, बी कितने दिनों में करेगा, बारह काम है टोटल। ए आपका वो बी पूछा ना, तो बी आपका एक दिन में एक कर रहा है, तो बारह को भैया वो बारह दिन में करेगा।
बारह को बारह दिन में करेगा। बी ऑप्शन हो जाएगा सवाल का सही जवाब। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए एक काम को छह दिनों में खत्म करता है। जो ए है हमारा वो एक काम को छह दिनों में खत्म करता है, जबकि बी उसी काम को बारह दिन में करता है। बी कर रहा है बारह दिन में। यदि दोनों साथ मिलकर काम करके काम खत्म करते हैं तो ए ने कितना काम किया? चलिए दोनों का एलसीएम ले लो, बारह आ जाएगा, छह से कटाऊंगा दो बार में, बारह से कटाऊंगा एक बार में, दोनों मिलकर के काम करेंगे तो एक दिन में तीन करेंगे। यही तो है, आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। टोटल काम बारह है, एक दिन में तीन कर रहे हैं तो तीन चौके बारह, दोनों मिलकर के चार दिन में खत्म कर देंगे। ये नहीं पूछा उसने, ये उसने बिल्कुल नहीं पूछा। उसने पूछा है कि ए ने कितना काम किया, ये पूछा है उसने, ए ने कितना काम किया। चलिए ए ने कितना काम किया, ए एक दिन में कितना काम करता है दो, ये लिखना है। ए एक दिन में कितना काम कर रहा है दो, उसे लिख लेना है एक दिन का काम। और दोनों मिलकर के कितने में कर रहे हैं, चार दिन में कर रहे हैं, इसको लिख लेना है। और जो टोटल काम है ना बारह, इससे डिवाइड कर देना है। चार त्रिक का बारह यानी कि दो बट्टे तीन आएगा, दो बट्टे तीन आपका आंसर है। ए के बारे में तो पूछा गया था ना, तो दो बट्टे तीन बिल्कुल सही है। बी का अगर पूछ लेता, बी का अगर पूछ लेता, बी का कितना भैया अनुपात में एक है ना, बी का एक है। कितने दिन में कर रहे हैं, चार दिन में कर रहे हैं। टोटल काम बारह है, चार त्रिक का बारह यानी कि एक बट्टे तीन। अगर बी का पूछता ना तो एक बट्टे तीन आंसर हो जाता। अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, ए और बी मिलकर एक काम को दस दिनों में कर सकते हैं। ए और बी मिलकर के काम को दस दिनों में कर सकते हैं। ए अकेला इस काम को तीस दिनों में कर सकता है, ए अकेला इस काम को तीस दिनों में कर सकता है, तो बी अकेले उस काम को कितने दिनों में करेगा? पहले तो काम पता करने के लिए दोनों का एलसीएम ले लो, एलसीएम आ जाएगा तीस, यानी कि टोटल काम तीस है। दस से काटो तीन बार में, तीस से काटो तो एक बार में। अब मुझे यह मालूम हो गया कि ए का एक दिन का काम एक है और दोनों का मिला के तीन है तो बी का दो हो जाएगा, तभी तो दोनों का मिला के तीन है, ठीक है ना। तो बोला है बी अकेले इस काम को कितने दिनों में करेगा, टोटल काम आपका भैया तीस है और जो बी है एक दिन में कितना कर रहा है दो, तो तीस को करेगा भाई पंद्रह दिन में। पेन बंद हो गया, चलना दूसरा पेन ले लेते हैं, ठीक है, दूसरा पेन ले लेते हैं। ये कितना है हमारा टोटल काम तीस है, बी हमारा एक दिन में दो कर रहा है तो तीस को कितने दिन में करेगा भैया, वो पंद्रह दिन में करेगा। आंसर आ जाएगा इसका पंद्रह, ठीक है, सी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिए और कमेंट में आप बताया करो कि हमारे वीडियोस आपको कैसे लगते हैं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।